Welcome to GK GS with Manish sir. आज 29 अप्रैल 2023 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और साथियों, इस वीडियो के एंड में मैं आपसे पांच प्रश्न पर पूछूंगा। जो बच्चे साथियों सबसे पहले कमेंट करेंगे उस पांचों प्रश्न के सही जवाब मैं उसे ट्वेंटी रुपीज़ दूंगा और साथियों आपको मैं गूगल पे पे करूंगा साथियों। तो साथियों आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, हेरिटेज फेस्टिवल 2023 का आयोजन किस राज्य में होगा? तो ये साथियों गोवा में होगा हेरिटेज फेस्टिवल 2023 का आयोजन। ये साथियों आपको मैप में दिख रहा होगा, ये साथियों गोवा है। साथियों गोवा जो साथियों है इसकी सीमा दो राज्यों से लगती है, तो कौन-कौन से राज्यों से लगती है इसका जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में। अब देखो गोवा, तो गोवा की राजधानी क्या है? पणजी है। गोवा के गवर्नर हैं पी एस श्रीधरन पिल्लई और गोवा के मुख्यमंत्री कौन हैं? तो प्रमोद सावंत। गोवा मुक्ति दिवस 19 दिसंबर को मनाया जाता है क्योंकि 19 दिसंबर 1961 को गोवा पुर्तगाल से आज़ाद हुआ था। साथियों प्रथम पुर्तगाली कौन था जो भारत आया था और कब आया था, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। गोवा स्थापना दिवस 30 मई को मनाया जाता है क्योंकि 30 मई उन्नीस सौ सतासी को गोवा को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया गया था। साथियों गोवा, गोवा में है नंदा झील जिसे रामसर स्थल की सूची में शामिल किया गया है। साथियों भारत का पहला रामसर जो है यह है ओडिशा का चिल्का झील। साथियों भारत का पहला अल्कोहल म्यूजियम कहाँ बना? गोवा में बना। सैंतीसवें राष्ट्रीय खेल 2023 का आयोजन गोवा में हुआ। देश का पहला रेबीज मुक्त होने वाला राज्य कौन सा बना? गोवा बना। क्लीन एथॉन का आयोजन गोवा के मिरीमारा बीच पर हुआ। तो यहाँ से ये भी प्रश्न बनता है कि मिरीमारा बीच कहाँ है, तो क्या टिक करोगे आप? गोवा में। अंतर्राष्ट्रीय लुसोफोन महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो गोवा में। और नौवीं विश्व आयुर्वेद कांग्रेस और आरोग्य एक्सपो 2022 का आयोजन कहाँ हुआ? तो गोवा में हुआ। मैंने कल बताया था आपको कि एससीओ के विदेश मंत्री की बैठक का आयोजन कहाँ होगा? तो गोवा में होगा। और साथियों उसमें पाकिस्तान के विदेश मंत्री भी आ रहे हैं जिसका नाम क्या है? बिलावल भुट्टो नाम है साथियों। क्या नाम है? बिलावल भुट्टो। अब अगला प्रश्न आपका है दलाई लामा, क्या नाम है? दलाई लामा ने कौन सा अवार्ड घोषित होने के चौंसठ साल बाद अप्रैल 2023 में लिया है? तो रमन मैग्सेसे प्राइज साथियों। रमन मैग्सेसे प्राइज आज से चौंसठ साल पहले दलाई लामा को देने की घोषणा की गई थी, जो वो अप्रैल 2023 में साथियों लिए हैं। आपको दिख रहा होगा यही है साथियों तिब्बती दलाई लामा। कौन है? दलाई लामा साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, किस देश की वीटो कंपनी ने अयोध्या शहर को कचरे से बायोडीजल बनाने वाले पायलट प्रोजेक्ट के लिए चुना है साथियों? तो देखो, अयोध्या शहर के कचरे से बायोडीजल बनाने वाले पायलट प्रोजेक्ट के लिए चुना है किस कंपनी ने? तो वीटो कंपनी ने। और वीटो कंपनी किस देश की है? तो बेल्जियम की है वीटो कंपनी। अब बेल्जियम की है तो बेल्जियम से क्या प्रश्न बनते हैं आपके एग्जाम के लिए? तो बेल्जियम की राजधानी क्या है? ब्रुसेल्स है। बेल्जियम के प्राइम मिनिस्टर हैं अलेक्जेंड्रो डी कॉरो और बेल्जियम की करेंसी क्या है? यूरो। अब उत्तर प्रदेश, तो देखो उत्तर प्रदेश से आपके बहुत सारे महत्वपूर्ण स्टैटिक प्रश्न बनते हैं जो कई बार आपके एग्जाम में आ चुके हैं। उत्तर प्रदेश की राजधानी है लखनऊ और लखनऊ है गोमती रिवर के किनारे। यूपी के मुख्यमंत्री कौन है? योगी आदित्यनाथ। यूपी के गवर्नर कौन है? आनंदीबेन पटेल। यूपी में राज्यसभा सीट इकतीस है और लोकसभा सीट अस्सी है। दुधवा राष्ट्रीय उद्यान, बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य, पीलीभीत राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में है। रामगंगा परियोजना रामगंगा नदी पर है। रिहंद परियोजना रिहंद नदी पर है। शारदा परियोजना शारदा और गोमती रिवर पर है और कहाँ पर है? तो उत्तर प्रदेश में है। साथियों, उत्तर प्रदेश के भिन्न भिन्न शहरों में कुछ संस्थान हैं, जैसे कि भारतीय चीनी तकनीकी संस्थान का हेडक्वार्टर है कानपुर में। भारतीय दलहन शोध संस्थान कानपुर में है। औद्योगिक विष विज्ञान अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। कानपुर साथियों गंगा रिवर के किनारे है। केंद्रीय औषधि अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। केंद्रीय वनस्पति अनुसंधान केंद्र लखनऊ में है। किसानों की आय को दुगना करने के लिए पंचा अमृत योजना की शुरुआत यूपी में हुई। समग्र शिक्षा अभियान की शुरुआत कहाँ हुई? तो उत्तर प्रदेश में हुई। ई वाहन अभियान के तहत सरकारी विभागों में सौ प्रतिशत ईवी लक्ष्य बनाने का लक्ष्य रखा है साथियों उत्तर प्रदेश ने। साथियों, सभी वाहनों को इलेक्ट्रिक वाहन में बदलने का लक्ष्य दो हज़ार तीस तक उत्तर प्रदेश ने रखा है। साथियों, अब ध्यान से वीडियो को देखना, मैं लास्ट में आपका इसी से पांच प्रश्न करूंगा और जो बच्चे उस पांच प्रश्न का जवाब सबसे पहली बार देंगे, सबसे पहला कमेंट उनका होगा, उनको ट्वेंटी रुपीज़ की राशि दी जाएगी। और इस राशि प्राप्त करने के लिए साथियों आपको इस मेरे व्हाट्सएप पे साथियों आपको मैसेज करना पड़ेगा। अब साथियों अगला प्रश्न आपका है, अर्जुन वाजपेयी इनमें से किस पर्वत शिखर पर चढ़ने वाले पहले भारतीय व्यक्ति बने हैं? तो साथियों अर्जुन वाजपेयी माउंट अन्नपूर्णा पर चढ़ने वाले प्रथम भारतीय बने हैं। और ये अर्जुन वाजपेयी आपको इमेज में दिख रहा होगा, यही है अर्जुन वाजपेयी। और ये किस राज्य के हैं? तो महाराष्ट्र के हैं। अगला प्रश्न आपका, मन की बात एट द रेट हंड्रेड कार्यक्रम की कलेक्टिव स्पिरिट कंक्रीट एक्शन नामक पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो साथियों एट द रेट मन हंड्रेड कार्यक्रम के कैलकुलेटिव स्पिरिट्स कंक्रीट एक्शन नामक पुस्तक के लेखक हैं शशि शेखर वेम्पति। कौन है साथियों? तो शशि शेखर वेम्पति साथियों इस पुस्तक के लेखक हैं। देखो मन की बात के अभी हाल ही में सौ एपिसोड पूरे हो गए हैं। कितने एपिसोड पूरे हो गए हैं? तो सौ एपिसोड मन की बात के पूरे हो गए हैं साथियों। अब देखो उसी खुशी में प्रधानमंत्री मोदी ने अभी साथियों सौ का सिक्का जारी करेंगे। कब जारी करेंगे? तो तीस अप्रैल को जारी करेंगे, क्योंकि तीस अप्रैल को मन की बात का सौवां कार्यक्रम होगा साथियों। तो यहाँ से एक प्रश्न बनता है कि मन की बारे मन की बात कार्यक्रम की शुरुआत कब हुई? तो तीन अक्टूबर दो हज़ार चौदह को हुई और सौ एपिसोड पूरे होने पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सौ रुपये के सिक्के जारी करने की घोषणा की है। यह सिक्का चांदी, तांबा, निकेल और जस्ता का बना है। सिक्के के पीछे मन की बात के लोगों को दिखाया गया है और सिक्के के अगले हिस्से पर अशोक स्तंभ और उसके नीचे सत्यमेव जयते दिखा लिखा है साथियों। देखो ये आपको सिक्का दिख रहा है, इसके आगे है अशोक स्तंभ और नीचे में लिखा हुआ है सत्यमेव जयते। यही वो सिक्का है जो प्रधानमंत्री मोदी जी जारी करेंगे साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका साथियों, देखो कुछ महत्वपूर्ण पुस्तक है उसको भी देखते हैं, जैसे कि टॉम्ब ऑफ सेंट पुस्तक के लेखक कौन है? तो गीतांजलि श्री हैं। रेत की समाधि साथियों इस पुस्तक के लेखक कौन है? तो गीतांजलि श्री हैं, रेत की समाधि पुस्तक के लेखक। ए नेशन टू प्रोटेक्ट के लेखक कौन है? तो प्रियम गांधी मोदी हैं। उड़ान एक मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक कौन है? तो मिथिलेश तिवारी हैं, उड़ान एक मजदूर बच्चे की पुस्तक के लेखक साथियों। अब साथियों विल पावर पुस्तक के लेखक कौन है? Suzanne Marin. From dependence to self reliance पुस्तक के लेखक कौन है? तो Bimal Jalan. The world a family history पुस्तक के लेखक है Simon Sehwag. Golden boy Neeraj Chopra पुस्तक के लेखक है नवजीत सिंह। और the Chipko movement the people's history पुस्तक के लेखक कौन है? तो शेखर पाठक है साथियों। कौन है? शेखर पाठक। साथियों आपको एक पुस्तक का नाम बताना है जो एपीजे अब्दुल कलाम जी के द्वारा लिखा गया है। अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस राज्य में महंगाई राहत शिविर शुरू किया गया है? तो साथियों राजस्थान में शुरू किया गया है महंगाई राहत शिविर। ये आपको मैप दिख रहा होगा, ये ऑरेंज कलर जो दिख रहा है साथियों यही है राजस्थान, जो भारत का सबसे बड़ा राज्य है क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से। साथियों क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? तो उस राज्य का नाम है राजस्थान, जबकि छोटा राज्य जो है वो कौन सा है? तो गोवा है। और मैंने भी तुरंत बताया कि गोवा में साथियों एससीओ के विदेश मंत्रियों की बैठक होगी, जिसमें पाकिस्तान के विदेश मंत्री बिलावल भुट्टो भी आ रहे हैं साथियों। तो साथियों आपको बताना है राजस्थान की सीमा कौन-कौन से राज्य से लगती है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। राजस्थान की राजधानी है जयपुर और जयपुर को बोलते हैं पिंक सिटी। राजस्थान में ही है एक जोधपुर, जोधपुर को बोलते हैं ब्लू सिटी। राजस्थान के गवर्नर हैं कलराज मिश्र। यहाँ के मुख्यमंत्री हैं अशोक गहलोत। यहाँ पे राज्यसभा दस है और लोकसभा पच्चीस है।
सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, डेजर्ट राष्ट्रीय उद्यान, केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जिसे पक्षियों का स्वर्ग कहा गया है, ये कहाँ पर है? तो राजस्थान में है। रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, जवाहर सागर वन्यजीव अभ्यारण्य, रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, माउंट आबू वन्यजीव अभ्यारण्य, सवाई मानसिंह वन्यजीव अभ्यारण्य, कुंभलगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य और मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर है? तो राजस्थान में है। एक बार फिर से साथियों देख लो, क्योंकि आपके आने वाले एग्जाम जो साथियों हैं उसके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। सरिस्का राष्ट्रीय उद्यान, डेजर्ट राष्ट्रीय उद्यान, डेजर्ट राष्ट्रीय उद्यान का ही नाम है मरुस्थलीय राष्ट्रीय उद्यान। केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान जिसे पक्षियों का स्वर्ग बोलते हैं, रणथंभौर राष्ट्रीय उद्यान, जवाहर सागर वन्यजीव अभ्यारण्य, रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य, माउंट आबू वन्यजीव अभ्यारण्य, सवाई मानसिंह वन्यजीव अभ्यारण्य, कुंभलगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, कौन सा? तो कुंभलगढ़, मुकुंदरा हिल्स राष्ट्रीय उद्यान, ये सारे राष्ट्रीय उद्यान कहाँ हैं साथियों? तो राजस्थान में है। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस देश का कॉमर्शियल लूनर लैंडर चांद पर असफल लैंडिंग के बाद गुम हो गया है? तो साथियों जापान का था साथियों ये कॉमर्शियल लूनर लैंडर जो चांद पर असफल लैंडिंग के बाद गुप्त हो गया है साथियों, गुम हो गया है साथियों। अब जापान साथियों दिख रहा होगा आपको, ये रेड कलर में जो दिख रहा है यही है जापान। और जापान साथियों पृथ्वी के सबसे पूर्वी छोर पर स्थित है, इसलिए जापान में सबसे पहले सूर्योदय होता है। अगर मैं साथियों पूछूं कि जापान में साथियों जापान को बोलते हैं क्या? सूर्योदय का देश। और अगर मैं आपसे पूछूं कि सूर्य की पहली किरण कहाँ पड़ती है, तो सूर्य की पहली किरण जो पड़ती है वो न्यूजीलैंड में स्थित है एक पर्व माउंट माउंटेन जिसका नाम है माउंट हिंकुरोंगी, उस पर्वत पर पड़ती है। साथियों सबसे अंत में सूर्य अस्त कहाँ होता है? तो अमेरिका के हवाई द्वीप पर होता है और समाओ द्वीप पे होता है, और ये दोनों प्रशांत महासागर में स्थित है। अब साथियों देखो जापान, जापान का ये साथियों खो गया है कॉमर्शियल लूनर लैंडर, तो जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। जापान की करेंसी क्या है? जापानी येन। जापान के पीएम कौन है? फूमियो किशिदा। जापान के संसद का नाम क्या है? डाइट। जापान का राष्ट्रीय चिन्ह क्या है? गुलदाउदी। और जापान का राष्ट्रीय खेल है जूडो। और इंपीरियल पैलेस जापान के टोक्यो शहर में है इंपीरियल पैलेस। साथियों सबसे पहली बार जो गिराया गया था परमाणु बम वो जापान में ही गिराया गया है। अभी तक साथियों दो बार परमाणु बम का इस्तेमाल किया गया है और दोनों बार अमेरिका के द्वारा ही किया गया है। एक बार साथियों जापान के हिरोशिमा पर गिराया गया था, हिरोशिमा पर 6 अगस्त 1945 को गिराया गया था, जबकि नागासाकी पर 9 अगस्त 1945 को गिराया गया था। तो आपको बताना है कि जब ये परमाणु बम गिराया गया था उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे? इसका जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में साथियों, क्योंकि कई बार ये पूछा गया है कि जब जापान में परमाणु बम गिराया गया था उस समय अमेरिका के राष्ट्रपति कौन थे और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री कौन थे। ये दोनों प्रश्न का जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में। देखो देश की पहली गर्भपात की गोली को मंजूरी किसने दी है? तो जापान ने दी है।
अब अगला प्रश्न आपका है, फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में किसे सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो ये इमेज में दिख रहा होगा, यही है आलिया भट्ट साथियों, जिन्हें फिल्म फेयर अवार्ड 2023 में सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री के लिए अवार्ड दिया गया है साथियों। अब क्यों दिया गया है तो देखो, आलिया भट्ट को उनकी फिल्म, इनकी एक फिल्म का नाम है गंगूबाई काठियावाड़ी के लिए सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का अवार्ड दिया गया है। और अगर सब और अगर साथियों बात करें बेस्ट एक्टर के बारे में तो बेस्ट एक्टर है राजकुमार राव को फिल्म बधाई हो, कौन सा फिल्म? तो फिल्म बधाई दो के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। किसके लिए? तो बधाई दो के लिए बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है। अब देखो साथियों, संजय लीला भंसाली द्वारा डायरेक्ट की गई फिल्म गंगूबाई काठियावाड़ी को बेस्ट फिल्म के अवार्ड से नवाजा गया है। अब अगला प्रश्न आपका है, हाल ही में किस आईआईटी ने साइबर सुरक्षा कौशल कार्यक्रम का शुभारंभ किया है? तो आईआईटी कानपुर ने। किसने किया है? तो आईआईटी कानपुर ने। साथियों आईआईटी का फुल फॉर्म क्या होगा? तो इसका जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में। और मैंने तुरंत बताया था आपको अभी कि कानपुर किस रिवर के किनारे है, तो कानपुर है गंगा रिवर के किनारे। कौन से रिवर के किनारे? गंगा रिवर के किनारे। अयोध्या है सरयू रिवर के किनारे। अयोध्या कौन से रिवर के किनारे है? सरयू रिवर के किनारे है। आगरा, मथुरा और दिल्ली है यमुना रिवर के किनारे साथियों। कन्नौज है गंगा रिवर के किनारे। और साथियों अयोध्या कौन से रिवर के किनारे है? तो इसका जवाब देना है आपको कमेंट बॉक्स में। अब अगला प्रश्न बनता है आपका, केंद्रीय कैबिनेट ने देश में कितने नए नर्सिंग कॉलेज की स्थापना को मंजूरी दी है? तो साथियों एक सौ सत्तावन नए नर्सिंग कॉलेज की स्थापना की जाएगी और इसमें करीबन 1500 करोड़ रुपए की लागत आएगी साथियों। अब अगला प्रश्न आपका है, तीसरे इन पर्सन क्वाड समिट की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो ऑस्ट्रेलिया करेगा। कौन करेगा? ऑस्ट्रेलिया। साथियों अमेरिका की राजधानी क्या है? तो वॉशिंगटन है। और जापान की राजधानी क्या है? टोक्यो। साथियों भारत की राजधानी नई दिल्ली कब बनी? इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। अब ऑस्ट्रेलिया, तो ऑस्ट्रेलिया के बारे में बात करते हैं कि ऑस्ट्रेलिया से साथियों क्या क्या प्रश्न बनते हैं आपके। तो देखो ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया के पीएम कौन है? एंटोनियो अल्बनीस। और ऑस्ट्रेलिया की करेंसी क्या है? Australian dollar. साथियों मैंने कल ही बताया था आपको कि ऑस्ट्रेलिया का सर्वोच्च नागरिक सम्मान किसको दिया गया है? तो रतन टाटा जी को दिया गया है। तो महत्वपूर्ण सम्मान को भी देखते हैं। अमेरिका का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है? तो the presidential medal of freedom है। बेल्जियम का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है? ऑर्डर ऑफ द क्राउन है। मैक्सिको का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है the order of Erect eagle. Britain का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है जॉर्ज क्रॉस। फ्रांस का है दी लीजियन डी ऑनर। जापान का है order of the rising sun. और कनाडा का सर्वोच्च नागरिक सम्मान क्या है? तो the order of merit Canada का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है साथियों। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर साथियों।
साथियों अब मैं आपसे पांच प्रश्न करूंगा, जो बच्चे सबसे पहला कमेंट जिस बच्चे का होगा पांचों प्रश्न के जवाब सही सही साथियों उन्हें ट्वेंटी रुपीज़ की राशि उन्हें गूगल पे, फ़ोन पे या साथियों किसी भी अकाउंट पे दी जाएगी साथियों। तो उसके लिए आपको इस मेरे नंबर पे व्हाट्सअप करना होगा। अब साथियों कल के जो साथियों विजेता थे वो कौन थे, तो उनका नाम है साथियों पिंटू सिंह, जो कल के विजेता थे। अब देखो कल मैंने प्रश्न क्या किया था कि कपड़ा उद्योग अनुसंधान संस्थान किस शहर में स्थित है, तो सही आंसर इसका होगा अहमदाबाद। इंदिरा गांधी परमाणु अनुसंधान केंद्र की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इकहत्तर में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर है कलपक्कम में। अब ने, मैंने पूछा था नेपाल के राष्ट्रपति कौन बने हैं, तो रामचंद्र पैडल बने हैं। और चौथा प्रश्न आपका था इंडियन एयरफोर्स डे कब मनाया जाता है, तो आठ अक्टूबर को मनाया जाता है। और पांचवा था सत्रहवें भारतीय प्रवासी दिवस का आयोजन भारत के किस शहर में हुआ है, तो मध्य प्रदेश के इंदौर शहर में हुआ है साथियों। तो ये प्रश्न मैंने कल किया था। आज का आपका प्रश्न है जिसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। पहला प्रश्न आपका है गोपाल पुर्तगाल से कब आज़ाद हुआ, साथियों डेट के साथ बताना आपको है। दूसरा प्रश्न आपका है बेल्जियम के किस कंपनी ने अयोध्या शहर को कचरे से बायोडीजल बनाने वाला पायलट प्रोजेक्ट के लिए चुना है। तीसरा प्रश्न आपका है बिल पावर पुस्तक के लेखक कौन है। चौथा है किस राष्ट्रीय उद्यान को पक्षियों के स्वर्ग के नाम से जानते हैं। और पांचवा है मैक्सिको का सर्वोच्च नागरिक सम्मान का नाम क्या है। इस पांचों प्रश्न के जो बच्चे जवाब सबसे पहला जिनका कमेंट होगा उन्हें ट्वेंटी रुपीज़ की राशि दी जाएगी साथियों ऑनलाइन। तो साथियों ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। जानकारी अच्छी लगी तो चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें साथियों, और साथ ही बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको डेली अपडेट मिल सके। धन्यवाद।